नमस्कार, Ballia Live के बुलेटिन Hot Fazire में आपका स्वागत है। मामूली सी चूक भी कई बार सरदर्द बन जाती है। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदन करते वक्त कई बार लोग पता गलत भर देते हैं। आजमगढ़ मंडल के 442 लाइसेंस आवेदकों तक इसी वजह से नहीं पहुंच पाए। इसमें बलिया के 190 लाइसेंस हैं। पिछले लगभग आठ महीने से लखनऊ मुख्यालय से लाइसेंस की छपाई होकर सीधे आवेदकों के पते पर भेजे जाते हैं। जिन आवेदकों को दो महीने से अधिक समय बीत जाने के बाद भी लाइसेंस उपलब्ध नहीं हो सके हैं, वह एआरटीओ कार्यालय में पहुंचकर प्राप्त कर सकते हैं। शनिवार को भी टाउन डिग्री कॉलेज के आंदोलित शिक्षकों ने काली पट्टी बांधकर अध्यापन कार्य करते हुए प्रदर्शन किया। इस बीच सिटी मजिस्ट्रेट ब्रजकिशोर दुबे ने कार्रवाई के लिए शिक्षकों से दो दिन की मोहलत मांगी है, जिस पर शिक्षकों ने हामी भर दी है। आपको बता दें कि टाउन डिग्री कॉलेज के शिक्षक डॉक्टर अखिलेश राय के विरुद्ध दर्ज एनसीआर वापस लेने और अन्य मांगों को लेकर शिक्षक आंदोलित हैं। उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि हमारी मांगें नहीं मानी गई तो 9 दिसंबर से पूरे जिले के महाविद्यालय शिक्षक चाक डाउन स्ट्राइक कर देंगे। जिले की सहकारी समितियों को एक साथ अभियान चलाकर सुदृढ़ किया जाएगा, ऐसा कहना है प्रदेश के सहकारिता मंत्री मुकुट बिहारी वर्मा का। कैबिनेट मंत्री मुकुट बिहारी वर्मा शनिवार को टाउन डिग्री कॉलेज के मनोरंजन हॉल में जिला सहकारी बैंक लिमिटेड शाखा बलिया की बयालीसवीं वार्षिक निकाय की बैठक को संबोधित कर रहे थे। युवाओं के लिए फ्री कोचिंग और गरीबों के लिए रोटी बैंक की स्थापना भरौली में करेंगे। गढ़ा महोत्सव के मंच से यह ऐलान था गढ़ा विकास मंच के अध्यक्ष चंद्रमणि राय का। घोषणा करने के मामले में तो यहाँ जुटे प्रोफेशनल नेता और मंत्री भी पीछे नहीं रहे। मसलन भरौली में फायर ब्रिगेड की गाड़ी की व्यवस्था करने, खस्ता हाल सड़कों की मरम्मत करवाने और अस्पताल खोलने वगैरह वगैरह, जिस पर मौके पर मौजूद सांसद वीरेंद्र सिंह मस्त और मंत्री उपेंद्र तिवारी ने तथास्तु कहने की मुद्रा में जवाब दिया। गढ़ा महोत्सव में इधर चौदह बेटियों के हाथ पीले हो रहे थे, उधर फिजाओं में नवोदित अंशिका के कंठ पर आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया सरीखे गीत गूंज रहे थे। इसी क्रम में सहतवार के श्री चैन राम बाबा के समाधि स्थल परिसर में बने 101 मंडपों में 101 जोड़े एक दूजे का हाथ थामे। युवा शक्ति संस्थान के संस्थापक दिनेश प्रताप सिंह की ओर से शनिवार को यह आयोजन किया गया।
शुक्रवार की देर रात अज्ञात वाहन की चपेट में आने से बाइक सवार युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। यह हादसा नगरा थाना क्षेत्र के ताड़ी बड़ा गांव काली मंदिर के पास हुआ। इस हादसे में अपने ननिहाल नगरा थाना क्षेत्र के पालचंद्रहा कोलवर से लौट रहे 22 वर्षीय राम प्यारे चौहान की मौत हो गई। राम प्यारे गाजीपुर के कासिमाबाद थाना क्षेत्र के मोहम्मदपुर कुसुम बढ़ईपुर सिधागर घाट का रहने वाला था। यूपी बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन जय नारायण पांडे ने अधिवक्ताओं को उपचार के लिए पच्चीस हजार की व्यवस्था कराने का भरोसा दिया है। उन्होंने अधिवक्ता संगठनों को क्लेम का फॉर्म भी वितरित किया। जिले में पहुंचने के बाद जयनारायण पांडे प्रमुख बार संगठनों के पदाधिकारियों से मिले और उनकी समस्याएं सुनी। गौरा बघई स्थित कोल्ड स्टोरेज के पास सड़क पर ट्रक के धंसने से शनिवार की भोर करीब तीन बजे से जाम लग गया। दोनों ओर बड़े वाहनों की लंबी कतारें लग गई। इसके चलते घंटों आवागमन ठप रहा। यह सड़क मनियर से बलिया ही नहीं, बांसडीह और बैरिया से भी जोड़ती है। यहाँ दो किलोमीटर के करीब की जमीन दलदली हो गई है। इसके चलते सड़क जगह जगह धंस गई है। मनियर इंटर कॉलेज में शनिवार को कर्नल डीएस मलिक के निर्देश पर कॉलेज के तिरानवे एनसीसी बटालियन के कैडेटों ने स्वच्छता और सुरक्षा रैली निकाली। रैली नगर के बस स्टैंड, चांदू पाकड़ सहित अन्य क्षेत्रों में भ्रमण कर लोगों को स्वच्छता ही सुरक्षा का संदेश दी। नब्बे battalion commanding officer colonel D Virana और तिरानवे बटालियन के commanding officer colonel DS Malik के नेतृत्व में शहर के विभिन्न सड़कों से गुजरी रैली में प्लास्टिक का उपयोग न करने, शौच के लिए शौचालय का प्रयोग करने, पेड़ पौधे लगाने के प्रति जागरूक करने वाले हस्तलिखित तख्तियां लिए हुए कैडेट चल रहे थे। इसमें सतीश चंद कॉलेज, राजकीय इंटर कॉलेज दुबहड़ और वीर कुंवर सिंह इंटर कॉलेज के 220 एनसीसी कैडेट शामिल थे। अमहरपट्टी दक्षिण स्थित हनुमान मंदिर के उत्तर दिशा में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय भवन निर्माण के लिए भूमि पूजन कर शिलान्यास किया गया। शनिवार को प्रमुख प्रतिनिधि सतीश सिंह और आजमगढ़ सेवा केंद्र की ब्रह्म कुमारी रंजना ने संयुक्त रूप से ध्वजारोहण किया। उधर नगर में स्थित प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय के नए भवन ईश्वरीय गुलशन भवन का शनिवार को पूर्व विधायक भगवान पाठक ने फीता काटकर उद्घाटन किया। फाइनल में देवरिया ने रोमांचक मैच में बलिया को तीन गोल से पराजित कर महिला फुटबॉल चैंपियनशिप के खिताब पर कब्जा जमा लिया। स्वर्गीय फागूराम की स्मृति में सोनाडीह स्थित भागेश्वरी परमेश्वरी मंदिर परिसर में चल रहे अखिल भारतीय अंतर विद्यालयीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप का फाइनल शनिवार को खेला गया। पूरे टूर्नामेंट के दौरान बहुमुखी खेल प्रदर्शन के लिए देवरिया के मुस्कान को बेस्ट प्लेयर का खिताब दिया गया। मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ अगली बुलेटिन में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।